इस वीडियो में मैं आपको top ten selling compact SUV दिखाऊंगा August 2021 में। अगर आपने Top 25 Selling Cars देखनी है August 2021 की तो उस वीडियो का लिंक मैं एंड में दे दूंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। तो दसवें नंबर पर आई है फोर्ड इको स्पोर्ट। इसकी पूरे भारत के अंदर August महीने में तीन सौ छियानवे यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन ऑप्शन में आ जाती है। इसका प्राइस आठ लाख उन्नीस हज़ार से शुरू कर ग्यारह लाख सत्तर हज़ार तक चला जाता है। उसके बाद नौवें नंबर पर आई है होंडा डब्ल्यू आर वी, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर छः सौ बहत्तर यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी भी पेट्रोल और डीजल इंजन में आती है, दोनों इंजन ऑप्शन में आती है। इसका प्राइस आठ लाख नब्बे हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख नब्बे हज़ार तक चला जाता है। और आठवें नंबर पर आई है टोयोटा अर्बन क्रूज़र। इसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर छब्बीस सौ चौरंजा यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी सिर्फ पेट्रोल इंजन में आती है। इसका प्राइस आठ लाख तिरसठ हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख तरतालीस हज़ार तक चला जाता है। और इसके बाद आई है सातवें नंबर पर रेनॉल्ट की काइगर गाड़ी, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर छब्बीस सौ उनहत्तर यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी सिर्फ पेट्रोल इंजन में आती है। इसका प्राइस पाँच लाख चौंसठ हज़ार से शुरू होकर दस लाख नौ हज़ार तक चला जाता है। और इसके बाद आई है छवें नंबर पर निसान की मैग्नाइट गाड़ी, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर उनतीस सौ चौरासी यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी भी सिर्फ पेट्रोल इंजन में आती है। इसका प्राइस पाँच लाख साठ हज़ार से शुरू होकर नौ लाख नब्बे हज़ार तक चला जाता है। और इसके बाद आई है पाँचवें नंबर पर महिंद्रा एक्स यू वी थ्री हंड्रेड। इसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर अट्ठावन सौ इकसठ यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों ऑप्शन में आती है। इसका प्राइस सात लाख छियानवे हज़ार से शुरू होकर तेरह लाख तैंतीस हज़ार तक चला जाता है। और चौथे नंबर पर आई है किया सोनेट गाड़ी, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर सत्तर सौ बवंजा यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी पेट्रोल और इंजन दोनों इंजन ऑप्शन में आती है, पेट्रोल और डीजल। इसका प्राइस सात लाख उनासी हज़ार से शुरू होकर तेरह लाख छत्तीस हज़ार तक चला जाता है। इसके बाद तीसरे नंबर पर आई है हुंडई वेन्यू का। इसकी August महीने में तिरासी सौ सतहत्तर यूनिट सेल हुई है पूरे भारत के अंदर। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों इंजन ऑप्शन में आ जाती है। इसका प्राइस छः लाख निन्यानवे हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख पचासी हज़ार तक चला जाता है। और दूसरे नंबर पर आई है टाटा नेक्सॉन कार, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर दस हज़ार छः यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों ऑप्शन में आ जाती है। इसका प्राइस सात लाख उनतीस हज़ार से शुरू होकर तेरह लाख चौबीस हज़ार तक चला जाता है। तो पहले नंबर पर जो है ये Compact SUV, वो है विटारा ब्रेजा, जिसकी August महीने में पूरे भारत के अंदर बारह हज़ार नौ सौ छः यूनिट सेल हुई है। ये गाड़ी सिर्फ पेट्रोल इंजन में आती है, डीजल इंजन में नहीं आता। इसका प्राइस सात लाख इक्यावन हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख बयालीस हज़ार तक चला जाता है। अगर आपने top ten selling cars देखनी है August महीने की तो लेफ्ट वीडियो पर क्लिक करें। अगर आपने top twenty five selling cars देखनी है August महीने की तो राइट वीडियो पर क्लिक करें। Thanks for Watching.